हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Fabric Patti और Frill के साथ Palazzo Pant का एकदम नया और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी Palazzo Pant में से ही एक पट्टी कट की है और ये लगभग साढ़े तीन इंच चौड़ी कट की है और लंबाई में मैंने थोड़ी लंबी ली है क्योंकि हमें इससे छोटी-छोटी पट्टियाँ कट करनी हैं। अब हम इस पट्टी को इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे। ऐसे इसे डबल फोल्ड करके हम यहाँ पे एक सिलाई लगा देंगे। तो अब हम इस तरीके से सीधी सीधी सिलाई यहाँ पे भी लगा देंगे। तो ऐसे हमने सिलाई लगा दी है। अब हम इसे पलट लेते हैं। तो ये बंद वाली साइड से ना हम पट्टी को इस तरीके से अंदर की तरफ करेंगे ऐसे, और यहाँ से किसी भी सिलाई या पिन की मदद से ना इसको पलट लेंगे। तो अब हम इस पट्टी की ये वाली सिलाई को ना ऊपर से कट कर देंगे क्योंकि ये वाली सिलाई ना हमने सिर्फ इसको पलटने के लिए ही लगाई थी। अब इस पट्टी की ये वाली सिलाई को ना हम ऐसे सेंटर में कर देंगे और इस पट्टी को प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे, सिलाई को सेंटर में रखते हुए। तो ऐसे मैंने दो पट्टियाँ रेडी कर ली हैं। इनकी सिलाई को ऐसे मैंने सेंटर में रखते हुए ना प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। तो अब हम इन पट्टियों के ना साढ़े तीन तीन इंच के छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। तो इस तरीके से साढ़े तीन तीन इंच की सारी पट्टियाँ हम कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब हम इन पट्टियों को ना इस तरीके से एक तरफ से ऐसे फोल्ड करेंगे ऐसे, और दूसरी तरफ से ऐसे, इस तरीके से फोल्ड करेंगे हम पट्टी को और यहाँ पे एक रफ स्टिच कर लेंगे। तो एक तरफ से तो हमने पट्टी को ऐसे फोल्ड कर लिया, अब हमें इसको दूसरी तरफ से भी ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। तो इस पट्टी को हम इधर से भी ऐसे ही फोल्ड करके यहाँ पे भी रफ स्टिच कर लेंगे। तो इस पट्टी को हमने दोनों तरफ से ऐसे रफ स्टिच कर लिया है और ये पट्टी ऐसे आ जाएगी। ऐसे ही हमने अपनी सारी पट्टियों को रेडी कर लेना है। तो ये देखिए मैंने अपनी सारी पट्टियों को ना दोनों तरफ से फोल्ड करके ऐसे रेडी कर लिया है। अब हम इन पट्टियों को ना अपनी ये वाली Fabric Patti के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो ये Fabric Patti मैंने अपने पैंट वाले सेम फैब्रिक की ही कट की है और ये लगभग साढ़े तीन इंच चौड़ी रखी है मैंने, और लंबाई में जितनी हमारी पैंट की मोरी है ना उतनी ही ली है। और इसकी ना उल्टी साइड पे ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग लगा ली है प्रेस के साथ। तो अब हम इस वाली पट्टी के ऊपर ना ये वाली पट्टियों को रख के स्टिच करेंगे। इस तरीके से रखेंगे पट्टी को ऊपर से लगभग आधा पौना इंच छोड़ के, और यहाँ पे ना रफ स्टिच के साथ इसको सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही हम पट्टियों को रखते जाएंगे, बिल्कुल साथ साथ रखनी है पट्टियों को, ऐसे कोई भी गैप नहीं लेना है हमें इनके बीच में। आपने पट्टियों के सेंटर से देखना है कि कोई गैप ना आए आपकी पट्टियों में। इस तरीके से आप साथ साथ पट्टियों को रखते जाएं और रफ स्टिच के साथ इसको स्टिच करते जाएं।
तो ऐसे एक तरफ से तो हमने इन पट्टियों को स्टिच कर लिया है। अब हमने ऐसे ही दूसरी तरफ से भी इनको स्टिच कर लेना है। तो ऐसे हमने इन पट्टियों को दोनों तरफ से स्टिच कर लिया है। अब हम इन पट्टियों के ना सेंटर में एक डोरी को स्टिच करेंगे। तो बिल्कुल सेम कलर की मैंने डोरी को पलट लिया है और इसको प्रेस के साथ अच्छे से बिठा भी लिया है। अब हम इस डोरी को ना इनके सेंटर में इस तरीके से रखेंगे, ठीक है। ऐसे डोरी को रखते हुए ना एक ही सिलाई के साथ हम इस डोरी को यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे बिल्कुल सेंटर में मैंने इस डोरी को स्टिच कर लिया है। अब हम इस पैटर्न को अपनी पैंट के साथ स्टिच करेंगे। तो ये मेरी पैंट की मोरी वाली साइड है। पैंट को हमने ऐसे सीधा करके रखना है और इस वाले पैटर्न को इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे, बिल्कुल बराबर रखेंगे दोनों को। और यहाँ पे ना ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगा देंगे जिससे हमने पट्टियों को स्टिच किया था। तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हम इस पैटर्न को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और यहाँ पे ना एक किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे किनारे की सिलाई भी लग गई है और ये पैटर्न हमारा पैंट के साथ ऐसे स्टिच हो गया है। अब हमने ना इसके नीचे वाली साइड पे Frill स्टिच करनी है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो Frill बनाने के लिए मैंने अपनी पैंट वाला ही सेम फैब्रिक कट किया है और ये लगभग साढ़े तीन पौने चार इंच चौड़ा रखा है मैंने, लंबाई में एक मीटर के करीब है। अब हम इस फैब्रिक को ना इस तरीके से डबल फोल्ड कर देंगे ऐसे, और इसमें ना प्लेट्स डालेंगे हम। इस तरीके से हमने इसमें इधर वाली साइड से प्लेट्स डालनी है, जैसे हम सलवार में प्लेट्स डालते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही ऐसे प्लेट्स डालनी है। और ऊपर की तरफ ना हमें रफ स्टिच करते जाना है प्लेट्स डालते हुए। तो प्लेट्स डालते हुए आप ये ध्यान में रखें आपकी जो प्लेट्स है ना वो बिल्कुल इक्वल आनी चाहिए। तो ऐसे हमारी ये Frill रेडी हो गई है। अब हम इस Frill को ना अपने इस पैंट के साथ स्टिच करेंगे। तो Frill की तो दोनों साइड ही सीधी हैं, आप कोई भी साइड ऊपर की तरफ रख सकते हैं। पैंट को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और Frill को इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे ना Frill वाली सेम सिलाई के ऊपर ही सिलाई लगा देंगे हम। तो ये सिलाई भी हमारी लग चुकी है। अब हम Frill को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे इस तरीके से और यहाँ पे ना Frill के बिल्कुल किनारे पे हम एक सिलाई लगा देंगे यहाँ पे।
तो ऐसे हमारी ये Frill भी स्टिच हो गई है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये प्लाजो पैंट का डिज़ाइन रेडी हुआ है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी लेंथ कितनी रेडी हुई है। तो इसकी जो लेंथ है ना हमारे डिज़ाइन की लगभग साढ़े तीन इंच के करीब रेडी हुई है। आपने अपनी जो पैंट की लेंथ है वो साढ़े तीन इंच कम कट करनी है। अब हम ना इसके ये वाले कोनों पे यहाँ पे ये वाले वाइट कलर के पर्ल पेस्ट कर देंगे। आप चाहो तो पर्ल सुई धागे के साथ स्टिच भी कर सकते हो या फिर स्टोन पेस्ट कर सकते हो। मैं ये वाइट कलर के पर्ल यहाँ पे पेस्ट कर दूँगी फैब्रिक ग्लू के साथ। ये फैब्रिक ग्लू ना धोने से भी नहीं उतरती। इस तरीके से हम यहाँ पे फैब्रिक ग्लू लगाएंगे बिल्कुल इसके सेंटर में, और यहाँ पे ना ये वाइट कलर के स्टोन इस तरीके से पेस्ट कर लेंगे। तो ऐसे ये पर्ल के साथ हमारा ये डिज़ाइन और भी खूबसूरत लगेगा। तो ये पर्ल भी हमारे ऐसे सूख चुके हैं और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये प्लाजो पैंट का डिज़ाइन। अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो ये देखिए इसे फिटिंग की सिलाई भी लग गई है और ये खूबसूरत डिज़ाइन ना आप भी अपनी प्लाजो पैंट पे ज़रूर ट्राई करें। तो अभी मैं आपको ना इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो पहनने के बाद हमारा ये डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.